ये देखो यार तुमें एक बार ये क्या है ये देखो ये चिम्टा सा लगा दिया है 21 लाख रुपे खर्च करने के बाद हाइड्रोलिक्स नहीं दे रही है भई कमपनी Hello everyone and welcome back to another video तो आज अपने सामने है भई महिंद्रा की स्कॉर्पियो क्लास्टिक यार मतलब काफी ज़्यादा भोकाल मचाने वाली गाड़ी है रोड प्रिजेंस अलग ही है इस कार का और ब्लैक कलर के अंदर तो एकदम अलग ही लगती है ये कार भई सामने आमने से एकदम बह सारा तक भी इसका बेस वेरियंट आ जाता है जो अपने सामने देख रहे हो यह तो फिलाल टॉप मॉडेल है एस 11 के साथ है एक बार देख लो यह पीछे की साइड में कैप्टन सीट दिख भी नहीं होंगी बीच में आपको बाकी यार इसमें दो तीन कमिया है जो मुझे ल दोनों को तो आज मैं आपको इस कार का फुल डिटेल वॉकराउंड वीडियो दूंगा वीडियो को एंग तक देखेगा अगर आप यह गाड़ी खरीदने जा रहे हैं मार्केट में तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस कार के डिटेल वॉकराउंड से सबसे पहले मैं आपने आप बागी यह फुलिपकी मिलती हैस के अंदर कोई भी आपको पावर स्टाइट स्टाप का बटन नहीं मिलता हैं स्टास्ट्स चोप인가 कोई भी बीटन नहीं मिलता हुआ बागी महिंज्डरा का लोग ओ और दूसरी की देखो यार इसकी दूसरी की ना दीया एक बार इंजन के बारे मारे में betaza out और चीहीं की बात करूँ है कि यार और का क्या चीज नहीं मलतीches कार के अंडर 21,00,00 होने के बाध भी आर बाकी यह तो देख Gayant ना इहां की साइडबे में आपको दिखा आप पसंद है मतलब हैविज्ट्रॉलिक्स दिया है कोई और और कर के अंदर नहीं देते बस को पर की साइड में बाकी नीचे आपको आप इंजन की बात कर लेते हैं इसके अंदर आपको 2.2 लीटर का डीजल इंजन मिलता है डीजल में आती है गाड़ी जो के प्रेडियूस करता है 130 बहच पी और 300 अम का टॉर्क प्रेडियूस करके देता है गार यह जो कार देख रहा हो और 184 cc मिलती आपको इस कार के अंदर तो काफी ज़्यादा बड़ी आइंजन है 300 अम का टॉर्क प्रेडियूस करके देती है गाड़ी माइलेज की बात कर ले तो माइलेज आपको यह 13 14 किलोमेटर पर लीटर का माइलेज देगी गाड़ी उससे जादा नहीं देने वाली बाकी फ्रेंट प्रोफाइल की बात कर लेते हैं एक बार इसकी हैडलाइट्स ओन करके दिखा देता हूं यार 21 लाग की गाड़ी में आपको कैसी हैडलाइट मिलनी चाहिए आप मुझे कमेंट सेक्शन होता हूं LED मिलनी चाहिए ना इसके अंदर आपको LED हैडलेंप्स नही आपकी फैनली मिलते हैं एक बार इसको डाउन कर देता हूं कभी यशा बहुत दमाइट्तव कर देता हूं यह देखो मतलब हैडलाइट देखो यारा है यार प्रिएक हैं तो फोड़ा सा इगनोर कर देना बागी ये देखो यार है ये लेड़ी में देदे तो काफी ज़्यादा बढ़िया रहता आपको एक लोग भीम के लिए एक हाई भीम के लिए दे रखा है बागी ये देख सकते हैं आपकी DRL आजाती है एक बार देख लो य बाग यार, front look ना, कासी ज़्यादा बढ़िया लगता है, car का मतलब, जो लगती है ना, एकदम, ऊची सी गाड़ी, और मतलब, देखो, grill विरिल, कितनी ज़्यादा बढ़िया है, इस car की, सब कुछ एकदम बढ़िया लगता है, और ये chrome finish में, आपको proper grill में देख सकते हैं, straps मिल जाएंगे, बागी matte grill देखने के लिए मिल जाती है, आपको, महिंद्रा का logo बगएरा मिल जाता है, कोई भी 360 degree camera, camera, front में parking sensor बगएरा नहीं आते, बागी bonnet देखो, bonnet पर जो cuts दिये ना, वो भी अलगी लगते हैं, बागी side profile की बात कले इस car की, तो side profile से देखो, एक बार मतलब car को, ऊची कितनी लगती है, मतलब अलगी level की car लगती है, अलगी level की लगती है, कहीं भी ले जाओ, इस car को कुछ नहीं होना, बागी देखो, इसकी height देखो, यहां तक height है, इसके उपर roof rail लग जाती है, वो और भी उची है, तो इससे बहुत ही जादा height बढ़ जाती है, और बागी यह सब आपका, देख सकते हो, roof में एंटीना वग आपको देख सकते हैं, और alloy wheel के साथ देखने के मिलेगा, और एक और चीज या, front में disc brake मिलेंगे यार, rear में disc brake नहीं मिलेंगे, एक बार खुद देख लो, rear में disc brake देदेते तो क्या हो जाता वही, top model गाड़ी चला रहा है, वंदर rear में disc brake नहीं है, वाकि यह सब fender पे turn indicator वग नहीं देती, यह company, ऐसे ओर आर्वियम पे दे देना चीज़िए था, बाकि यह Scorpio वगएरा लिखा हुआ मिल जाता है, side map को, और यह आपका देख सकते है, stepper आ जाता है, stepper काफी ज़्यादा बढ़िया है, इस car का, मतलब ठीक ठाक है, बढ़िया भी नहीं बोलुँआ, दे प्रफाइल देखो, रियर ते ऐसा लगता है, यह पता नहीं कित्ती उची गाड़ी देखो, बुलेरो घडिया साइड में उससे भी उची लगती है, spoiler वगएर अलगा हुआ है, car के अंदर, बाकि यह सकार की टेल लाइट देखो, Scorpio N की तरह टेल लाइट लगती थोड़ी और यह सब आपका देख सकते हैं, आपका टेल लाइट के अंदर है, टेन इंडिकेटर रिवर्स लाइट वगएरा सब आ जाती है, इसके अंदर ही देखो, सब फिटेड है, बाकि Scorpio Classic S11 है, टॉप मॉडल तो आपकी बैजिंग आ जाती है, बाकि यह महिंद्रा का लोगो आ आ जाता है, इस कार के अंदर, और नीचे की साइड में दिखा देता हूं, दो पार्किंग सेंसर भी देखने के लिए मिल जाते हैं, बाकि यार यह देखो, मतलब यह देखो, टॉप मॉडल लेने के बाद रियर में कोई कैमरा नहीं है, बाकि यह देख सकते हैं, आपका दे देखने के लिए मिल जाता है, और यह देखो, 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 यह यहां की साइड में हाइड्रोलिक्स दे देते यार कम से कम तो क्या ही हो जाता मुझे यह बता दो चिम्टा दे रखा है यार मतलब बिल्कुल अब समझ नहीं आ रहा भई क्या होगा इसके अंदर तो कम से कम यहां की साइड में हाइड्रोलिक्स दे देने चाहिए बाकी यह द मिलता दिया भ़ई, क्या-क्या देखने के लिए मिलता है क्या-क्या नहीं. तो ये देखो, ये आपका सब hard plastic है, सब आपका hard plastic है, चारो windows के control आजेंगे, ये थो थोड़ा सब side की side में soft touch दे रहा है, है निखकोल के, चारो window के control बगयर आजेंगे, यह door handle आजागा और नीचे की side में यहां की side में bottle holder का space नहीं दिया है यहां bottle नहीं आ सकती car के अंदर बाकी अब देख रहे हो इसाब आपका देख सकते हैं fabric में seats आईगी यह देख रहे हो आप fabric में seats है leather plus हलका सा leather लग हुआ है आपकी fabric में seat है height adjustable seat देखने के लिए मिल जाएगी अब interior में बैठके interior की बात कर लेते हैं इस कार के तो भाई यह है Scorpio top model full top इससे उपर कोई भी Scorpio classic में variant नहीं आता top model का interior यार मतलब interior देखो देशी interior जिसे बोलते हैं गाड़ी एक दम भाई भोकाल मचाने वाली गाड़ी है exterior की बात कर लिए क्या क्या चीज मिलती है क्या क्या चीज नहीं मिलती है वो सब मैंने आपको बता दिया अब interior में देख लेते हैं, interior में क्या-क्या चीज़ मिलती है, क्या-क्या चीज़ नहीं मिलती उसकी भी बात कर लेते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो अब तक, तो वीडियो को like जरूर कर दीजिए और share कर दीजिए और channel को subscribe कर दीजिए इतनी महनत कर रहा हूँ आपके लिए गर्मी में वीडियो बना रहा हूँ बाकि इंटीरियर में क्या क्या ओफर करती है टॉप वेरियंट की कमपनी इस चीज की बात कर लेते हैं सबसे पहले लेधर रेप्ट स्टेरिंग वील मिलेगा प्रॉपर आपको लेधर रेप्ट देखने के लिए मिलेगा बाकि स्टेरिंग वील आपको दिखा देता हूँ लाड़ी के अंदर यह चीज बोलने कि यह बहुत कर देए तरफ कंपनी ने यह चीज मुझे सभी चलो क्रूस कंट्रोल दे दिया बाकि यह वाइपर के कंट्रोल आजेंगे और इदर की साइड में हैडलाइट के अंदर आजेंगे और टो हैडलेम्स नहीं आता इस कार के अपने अप्डाउन कर सकते हो बाकि यह जो देखर हो आप इसका इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर आजाता है कोई चेंज नहीं है इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर दिखा देता हूं आपको ट्रिप A,Trip B,Total Trip यहां से कर सकते हो बाकि कुछ भी नहीं है नॉर्मल इंस्ट्रुमें यहां की साइड नहीं कि नियुक्त देखर हो ड provocative से कंट्री इंस्टर लेंडर बढ़िए कर देशसयृत की बात करें तो हार्ड नहीं करा गया है कमपनी गाडी के अंदर कंपनी सबदीने साइड दोर्स के साइड में लेलो यहां की साइड लेलो कहीं और झांका सा यूज कर आग्या है घॉません यह तरीका इस कुछ से रहता है कोई संदुद गौरें सबसेी इदर की साइड में आपका कोई를 कोई ने ढिया दिए उपको currently शेफटी में दर two pair ट्रेक्शन कंट्रोल गाड़ी में देखने के लिए नहीं मिलता है इस कार के अंदर जैसी चीज नहीं दिया कार के इंदर यह चीज मुझे समझ नहीं बाकि नीचे की साइड की बात करें तो यह देख सकते हैं 12 बोट का पावर सौकेट आजाता है और यह आइडियल स्टाइट स्टॉप का बटन कमपनी ने यहां की साइड में दिया है यहां की साइड में दिया है बाकि आपका 6-speed manual transmission में आती है कार यह आपका देख सकते हैं manual handbra इदर की साइड में little space है कुछ आप रख सकते हैं कोई armrest नहीं दिया है कार के अंदर इदर की साइड में आपको छोटा सा ग्लोब वक्स दे दिया है सही बता हूं तो कार के कागज भी ना है सही से इसकंदर सही बता हूं तो बाकि यह देख सकते हैं Scorpio लिख हुआ मिल जाता सब्साइब करें लिए कश्या बेस deposit Lexprogram जाएं से चर भी मतलब इतनी जादा गरमी हो रहीं क्या ही्जेब कर्या कर से लिए तो बटा हो यह प्रोपर फिल किसी याडि में ब intéressant पर यहां की साइट मैं प्रॉपर आम रेस्ट आफिए बढ़िया लगी और लगी मजा थे सब्सक्राइब करने का बटन आजाता है और यह थोड़ी सी मुझे प्लास्टिक त्यार ऐसी लग रहा है थोड़ा जीप सा लग रहा है सही बता हूं तो यार आप मुझे कमेंट सेक्शन रहा होगी आपको कैसी लगती है स्कॉर्पियो आप लोग तो बुराई नहीं करोगे स्कॉर्पियो सभी की पसंद है जो चीज कमिया थी वह मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताई है यह यह कमिया थी इस कार के अंदर बागी यार एक ठाट रो और देख कार का तो यही था इसका फुल डिटेल वाकराउंड वीडियो इंटीरियर और एक्स्टीरियर का अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें एंड डोंट फरगेट टू प्रेस दी बैल आइकन तब तक के लिए मिल